असलाम अलेकुम वेलकुम बैक तो मैं चैनल सहरीज ग्लैम गार्ड कैसे हैं आप सब लोग अमीद करती हैं आप सब लोग ठीक ठाक होंगे अच्छा जी आज की वीडियो जो है वह शॉपिंग हौल के उपर रोहनी वाली है मैंने डिफरंट ब्रैंड से शॉपिंग की है कुछ स्किन केर की कुछ मेक अप के हवाले से और कुछ एक आध बैक जो है वो मैंने परशेज किया है तो वो जो है उसका मैं आपके साथ फुल डिटेल में रीवियू करूंगी तो जो हमारा फस्ट पार्सल है वो यह है जी बैग का और इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कि किस तरहां का जो बैग है वो हमें रसी होगा बाइदाव यह जो बैग है मैंने दराज से परशेज किया था इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और जो इसकी प्राइस है वो भी आपको सक्रीन पर नज़र आ रही होगी अच्छा से इसको यह बैग जो हमने है ओपन कर लिया यह मैंने बैग केमल कलर में ओर्डर किया था बहुत ही अच्छे किसम का बैग मुझे रिसीव हुआ है काफी अच्छी पेकिंग थी इसकी इसके सारे रैपर्स को उपर से हम जो है रिमूव करते हैं और आपको फाइनल लुक दिखाती हूँ कि इस बैग की जो फाइनल लुक है वो किस तरह की है यह देखे यह कितना प्यारा और हसीन कलर है बहुत ही ऐलिगंट कलर है और यह युनिवस्टी गोइंग गल्स इसको अपने साथ केरी कर सकती है और इसको अपने साथ केरी कर सकती है वैसे आप जो है मदर्स अपने साथ इसको केरी कर सकती है यह बहुत ही अच्छे किसम का बैग है बहुत ही इसकी जो लैदर है वो बहुत ही सॉफ्ट है प्लस यह इसकी जो प्राइस है वो बहुत ही रख सकते हैं ये इसकी अंदर इनर पॉकिट लगी भी है जो हमारा जो नेक्स्ट पार्सल है वो ये कुछ स्किन केर की चीजें मैंने और्डर की थी अलफते से तो वो मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ कि मैंने कौन-कौन सी चीजे जो है परशेज की है ये इन्होंने मुझे इस बड़े से बॉक्स में डाल के भीजी है अब लोगों पता है कि समर्स भी स्टार्ट है तो समर्स के हवाले से जो कुछ स्किन केर की चीजें है वो मैंने और्डर की है नमारा बॉक्स जो है बस होने वाला है उपन और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि इसमें से क्या क्या चीजे रिसीव एक दो और ये तीसरी तीन चीजे जो है मैंने और्डर की थी ये फर्स्ट वली चीज जो है मैं इसको उपन करती है और देखती है कि इसमें ये क्या चीज है आइ तिंग ये मुझे लग रहा है कि इसकी पैकेजिंग से कि ये पिमपल पैच मैंने और्डर किया था आप लोगों को पता है कि सममर्स में एकनी का काफी इशू हो जाता है ये मैं पिमपल पैच जो है वो यूज करती हूँ ये काफी अच्छा रहता है ये देखें जी ये है जी इसकी लुक अच्छे जो एकनी है वो काफी हद तक ठीक हो जाती और निशान भी नहीं पड़ता सेकेंड जो है वो इसको ओपन करते हैं सेकेंड वाले पैकेज को देखते हैं क्या इसमें रिसीव हुआ है हमें और जो पैकिंग है अलफते वालों की वो काफी कमाल की पैकिंग है मुझसे तो बहुत मश्किल से ये जो है ओपन हो रही थी अच्छा वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो बहुत ही मेने से बनाया जाती है रोज वाटर को यूज करना चाहिए आपकी स्किन के लिए बहुत ही बहने फैशल होता है अच्छा जी ये जो थर्ड वाला चीज है उसको मैं आप उपन करती हूँ पैकेजिंग जो है बहुत ही इन्होंने कमाल की की हुई है मुछे कमाल की पैकेजिंग है लेकिन MHS खोलते वेसे थोड़ी सी डिफिकल्टी हो रही थी क्योंकि इन्होंने बहुत ही इसको रैप कर दिया हुआ है बबल रैप में मुझे थोड़ी सी डिफिकल्टी हो रही थी इसको उपन करने में लेकिन बस यह आलमोस्ट ओपन होने वाला है हान जी यह मैंने गार्नियर का माइसलेर वाटर क्लिंजिंग वाटर ओर्डर किया था अगर आपने इसका रिव्यू देखना चाहते तो मुझे कॉमेंट सेक्शन में आप लोग बता सकती यह तीनों चीज़े मैंने पर्चेस की थ इसका रिव्यू देखना तो मैंने इस तो मैंने इस काजल को आप लोग देख सकते हैं यह काजल की फाइनल लुक इसको आप ओपन करते हैं और देखते हैं कि अंदर से काजल किस तरह का हमें रिसीव हुआ है इसकी बहुत ही हर कोई इसको शेयर कर रहा था तो मुझे भी काफी क्रियोसिटी हो रही थी के मैं इस काजल को देखूँ और इसको यूज करूँ और यूज करके बाद मैं रिव्यू इसके शेयर करूँगी और काफी यह जट प्लैक किसम का काजल है जो डेटेल रिव्यू है वो मेरे चैनल पर जल्द ही शेयर हो जाएगा मुझे थोड़ा सा ये जो काजल है वो एक्सपेंसिव लगा है अच्छा जी ये एक और चीज इसके अंदर से निकली है ये इन्होंने मुझे गुडी सेंड की है थैंक यू फॉर दिस ये गलो ब्यूटी वालों ने मुझे ये सेंड की है इनकी ओल इन वन फेशल इस चोटी सी डिब्बी में ये भी यूज करके तो मैं इसका रिव्यू आपको आपके साथ शेयर कर दूँगी ये है जी एक चोटी सी चोटू सा क्यूटी सा ने इन्होंने मुझे गुडी ये सेंड की है मुझे काफी अच्छा लगा है इस चीज को देखे अच्छा जी ये तो थी आज की विडियो अगर विडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब मैं चैनल एंड अल्ला हाफिस